जैस्री शाम, वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल कुक हैल्दी आज हम बनाने जा रहे हैं सभी के फेवरेट बेसन के लड़ू जो बहुत ही कम सामगरी में बन के तयार हो जाएंगे तो चलिए बनाना सुरू करते हैं बेसन के लड़ू बनाने के लिए एक कडाई ले लिया है तो एक बार में मैं आदा कप डाल रही हूं और गेस की फ्लेम को ओन करके इसको गरम होने देंगे दो कप मोटा बेसन ले लिया है यह अब इसमें घी में डाल देंगे और इसको मिक्स कर देंगे ये लड्डू बनाने के लिए मोटा बेसन ही लेना चीए तो अब हम इस बेसन को लगातार चलाते वे लो फ्लेम पे ही सेखना है बेसन को सेखते वे 10 मिनट हो गए हैं अब इसमें 2 चम्मच गी और डाल देंगे गी की क्वांटिटी बेसन के अनुसार ही रखेंगे जैदा की डालने से लड्डू सेख होने में समय लगता है तो इसको थोड़े देर और सेख लेंगे जब तक कि ये लाइट गोल्डन कलर का न हो जाए अब इसमें एक चम्मच गी और एड़ करेंगे तो यहां पर मैंने बेसन में टोटल थ्री फोर्थ कप यानि पॉन कप गी एड़ किया है अब इसको गोल्डन कलर होने तक इसी तरह कंट्यूनिसली स्टेर करते रहेंगे करेंगे अब यह लाइट गोल्डन कलर का होने लग गई है खुसवू भी बहुत अच्छी आने लग गई है अब हमें इसको इसी स्टेज तक पकाना है तो गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे आप अगर इसी कड़ाई में रखना चाहो तो इसको गेस बंद करने के बाद में इसी तरह चलाते रहना है क्योंकि गड़ाई अभी भी गरम है तो मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसको ठंडा होने के लिए रख दूँगी तो अब यह मिश्रन हलका ठंडा हो गया है इसको हमें हाथ से छूपाएं इतना ही ठंडा करना है और आदा टीस्पून इलाची पारडर डाल देंगे अब मैं यहाँ पर डेड कर बूरा डाल रही हूँ आप यहाँ पर मिठे की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के कोडिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो तो बूरा डाल कर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे तो बेशन और बूरा अच्छे से मिक्स हो चुके तो इसका थोड़ सा पॉर्चन हाथ में लेकर हाथों में घुमाते वे गोल सेप देते वे लड़ू बना लेंगे लड़ू आप अपने अकोर्डिंग छोटे या बड़े बना सकते हो तो इस प्रकार से सारे लड़ू बना कर तैयार कर लेंगे ऐसे हातों हाथ के बीच में गुमाएंगे तो लड़ू में अच्छी सी फिनिशिंग आ जाएगी तो इसी प्रकाद से सारे लड़ू बनातर तयार कर लेंगे इसी प्रकाद से मैंने सारे लड़ू बनाकर तयार कर लिए हैं बहुत ही अच्छे और दानेदार लड़ू बनकर तयार हुए हैं आप भी अगर इसी प्रकाद से लड़ू बनाएंगे तो आपके भी लड़ू बहुत अच्छे बनेंगे वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक शेर और कमेंट करें मेरे चैनल कुक हेल्थी को सस्क्राइब करें बेल आइकन को भी टैप कर दे ताकि आने वाले वीडियो की नोटिविकेशन आपको रेगूलर मिलती रहे अब लड़ू को डेकोरेट करने के लिए इन पे एक पिस्ता लगा देंगे ताकि ये देखने में भी सुन्दर लगें तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में